दोस्तों, आज हमारी छोटी कहानियों की श्रृंखला में आप सुनेंगे हेनरी स्लेसर की बहुत ही मज़ेदार कहानी, बेजोड़ तिजोरी तोड़। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर कहानियाँ आपको अच्छी लगें तो कहानियों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो बिना देर किए शुरू करते हैं आज की कहानी, बेजोड़ तिजोरी तोड़। खुशी से पुलकता हुआ Harrison Fell Bliss and Baker field advertising company के लंबे चौड़े ऑफ़िस में दाखिल होने के बाद अपने बॉस की सेक्रेटरी से बोला, फ़ौरन बिग चीफ को फ़ोन मिलाओ और कहो कि वो एक बहुत ही ज़बरदस्त धमाके के लिए अपने आप को तैयार कर लें। मैं उनसे फ़ौरन मिलना चाहता हूँ। अरे चलो चलो, ऐसे क्या देख रही हो? मिस्टर ब्लिस को फ़ोन लगाओ। सेक्रेटरी उसे आश्चर्य के साथ इसलिए देख रही थी क्योंकि हैरिसन फेल जैसे आदमी का ये व्यवहार बड़ा ही आश्चर्यजनक था, क्योंकि अभी हाल ही में वो एक विज्ञापन के अपने बेहुदा आइडिया के लिए मिस्टर ब्लिस से जोरदार डांट और फटकार खा चुका था। फिर भी उसने फ़ोन पर मिस्टर ब्लिस से बात की और फेल को अंदर जाने का इशारा किया। फेल जब चीफ एग्जीक्यूटिव के कमरे में दाखिल हुआ तो उस समय वो जोश से जगमगा रहा था, लेकिन ब्लिस का चेहरा शांत और गंभीर था। उसने अपने हाथों की पाँचों उंगलियाँ दिखाते हुए बड़े ही रूखे से स्वर में कहा, सिर्फ़ पाँच मिनट। मैं तुम्हें पाँच मिनट से एक सेकंड भी ज़्यादा नहीं दूँगा, हैरिसन। अरे चीफ, मुझे इससे ज़्यादा चाहिए भी नहीं। मैंने होल्डवेल वालों की परेशानी का असली इलाज ढूंढ निकाला है, फेल ने बड़े ही मज़ेदार स्वर में कहा। लेकिन हम दोनों के बीच इस बात का फैसला हो चुका था ना कि हम इस बारे में और कोई बात नहीं करेंगे? चीफ, ये बिल्कुल नई बात है। आप सुनेंगे तो खुशी से उछल पड़ेंगे। विज्ञापनों के इतिहास का सबसे शानदार आइडिया मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। किसी सेफ के विज्ञापन के लिए इससे बेहतर कोई दूसरा आइडिया हो ही नहीं सकता। मेरी समझ में नहीं आ रहा है हैरिसन कि तुम आखिर कहना क्या चाहते हो। आप मेरी बात सुनिए तो सही चीफ, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैं उस नई सेफ के बारे में बात कर रहा हूँ जो होल्डवेल वाले मार्केट में उतारने जा रहे हैं। वो नंबर 801 सेफ। जी हाँ, मेरा पहले का आइडिया आपको चाहे बेकार लगा हो, लेकिन ये वाला जब आप सुनेंगे तो कहेंगे कि वाकई आपने ऐसा धांसू आइडिया ज़िंदगी में कभी नहीं सुना। ठीक है, बोलो, सुन रहा हूँ। जवाब में फेल ने बड़े ही नाटकीय अंदाज में जेब से अखबार की एक कटिंग निकाली और ज़ोर से उसे ब्लिस के सामने पटक दिया। फिर वो ऐसे मुस्कुराया जैसे कोई बहुत बड़ी लड़ाई जीत कर आया हो। ये दो कॉलम की एक खबर थी जिसके साथ किसी गाँव के आदमी की एक फ़ोटो छपी हुई थी। उस पर नज़र डालने के बाद चीफ ने फेल से पूछा, कौन है ये? आपने खबर नहीं पढ़ी चीफ।
ये है बेजोड़ तिजोरी तोड़ सामी द टच, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसके जैसा बेजोड़ तिजोरी तोड़ने वाला आज तक न कभी हुआ है और न कभी होगा। तो क्या तुम होल्डवेल वालों की उस नई सेफ के विज्ञापन में इस तिजोरी तोड़ को पेश करना चाहते हो? फेल ने बड़े ही उत्साह के साथ अपने शब्दों पर जोर देते हुए कहा, इससे बढ़िया आइडिया और क्या हो सकता है चीफ? आप जानते हैं कि जब दुनिया का बेजोड़ तिजोरी तोड़ सामी द टच खुद इस बात को कहेगा कि वाकई इस 801 नंबर की सेफ को किसी भी हालत में तोड़ा नहीं जा सकता, तो उसका लोगों पर कितना जबरदस्त असर पड़ेगा। ब्लिस ने बिना कुछ कहे सवालिया नजरों से फेल की तरफ देखा। उसने धीरे से हंसते हुए कहा, अरे आप अभी भी नहीं समझे क्या चीफ? हम खुद सामी को पैसे देंगे और कहेंगे कि वो इस 801 नंबर की तिजोरी को तोड़कर दिखाए, मीडिया वगैरह और बाकी सब बड़े लोगों के सामने खुले आम। अब अगर वो उस तिजोरी को नहीं तोड़ पाया, जैसा कि होल्डवेल वालों का दावा है कि उनकी ये तिजोरी पूरी तरह से बर्गलर प्रूफ है, तो जरा सोचिए कितनी जबरदस्त पब्लिसिटी मिलेगी और उस 801 नंबर की सेफ के विज्ञापन के लिए कितना जोरदार मसाला रहेगा। लेकिन ये सामी तो शायद जेल में है ना? चीफ ने पूछा। एक साल पहले उसे पैरोल पर छोड़ दिया गया है चीफ, अब वो अच्छा आदमी बन गया है। आप ये कह सकते हैं कि जुर्म का धंधा छोड़कर उसने अपनी मर्जी से रिटायरमेंट ले ली है, लेकिन उसकी कारीगरी तो अभी भी उसके हाथ में है ही ना, उसे तो वो जिंदगी भर नहीं भूल सकता। अब जरा सोचिए कि खुली चुनौती मिलने पर अगर सामी जैसा तिजोरी तोड़ने वाला उस सेफ को नहीं तोड़ पाएगा तो भला कौन तोड़ पाएगा। ब्लिस ने अब थोड़ी दिलचस्पी के साथ अपने सामने रखी तस्वीर को देखना शुरू किया। फिर वो तारीफ भरी नजरों से फेल की तरफ देखता हुआ बोला, हम्म, आइडिया तो बुरा नहीं है। अरे बुरा नहीं चीफ, धांसू आइडिया है, जबरदस्त और धांसू। हाँ हाँ ठीक है, अब ज्यादा अपने मुंह मियाँ मिट्ठू मत बनो। मैं स्टार्क से बात करके देखता हूँ कि उसकी इस बारे में क्या राय है। स्टार्क को भी ये आइडिया बहुत पसंद आया। लिहाजा एक खूबसूरत सुबह Harrison Fell Sami the touch से मिलने के लिए पहुंच गया, जो किसी गंदी बस्ती के पुराने से मकान की ऊपरी मंजिल के एक कमरे में ईमानदारी की गरीबी के साथ जी रहा था। उसे देखकर फेल को थोड़ी निराशा हुई, क्योंकि सामी में उसे किसी बेजोड़ तिजोरी तोड़ जैसी कोई ग्लैमर वाली बात नजर नहीं आई। उसकी जगह उसे एक गंजा सा साधारण आदमी नजर आया, जो किसी भी आम आदमी से बिल्कुल अलग नहीं था। सामी ने बड़े अदब के साथ उसका स्वागत करते हुए कहा, बैठिए मिस्टर फेल, मुझे आपका संदेश मिल गया था, लेकिन मेरी ये समझ में नहीं आ रहा है। समझ में ना आने जैसी इसमें कोई बात नहीं है। मेरे एक क्लाइंट होल्डवेल कॉरपोरेशन ने एक बिल्कुल नई सेफ बनाई है, जिसके बारे में उनका दावा है कि उसे कोई चोर या लुटेरा खोल या तोड़ नहीं सकता।
उनका ये दावा कितना सही है या गलत, ये जानने के लिए हमें तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। वो सब तो ठीक है मिस्टर फेल, लेकिन आपको मुझसे कोई सेफ वगैरह तोड़ने की बात नहीं करनी चाहिए। मैं वो धंधा अब हमेशा के लिए छोड़ चुका हूँ। अरे, मैं तुम्हें कोई गैरकानूनी काम करने के लिए थोड़ी कह रहा हूँ। दरअसल बात यह है कि हमारे विचार से तुम्हारे जैसा नामी गिरामी तिजोरी तोड़ने वाला। एक मिनट मिस्टर फेल, मैं अपने नाम के साथ लगे इस टैग से छुटकारा पाना चाहता हूँ, सामी ने उसे बीच में ही टोकते हुए कहा। फेल ने अपनापन दिखाते हुए कहा, सामी, मैं तुम्हें एक दोस्त की तरह सामी कहकर बुला सकता हूँ ना? तो देखो सामी, बात यह है कि तुम्हें विज्ञापनों के बारे में तो मालूम ही होगा। हाँ, बिल्कुल मालूम है। टीवी पर रात दिन विज्ञापन आते रहते हैं। बहुत खूब सामी, तो बात बस इतनी सी है कि हम तुम्हें अपने विज्ञापन में पेश करना चाहते हैं ताकि तुम्हारा बयान। बयान? सामी थोड़ा चौंक पड़ा। अरे अरे, मैं किसी अदालत में दिए जाने वाले बयान की बात नहीं कर रहा सामी डियर। हमारे विज्ञापन में तुम्हें लोगों को बस ये बताना है कि कैसे तुमने 801 नंबर की सेफ को खोलने और तोड़ने के लिए अपना पूरा जोर लगा लिया, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। लेकिन ये तो झूठ बोलना हुआ ना, सामी ने कहा। क्या मतलब? मेरे कहने का मतलब ये है मिस्टर फेल कि अगर किसी होशियार तिजोरी तोड़ने वाले के पास काफ़ी टाइम और सही औजार हों तो वो दुनिया की किसी भी सेफ को तोड़ सकता है। लेकिन मेरी अब इस काम में कोई दिलचस्पी नहीं है, इसलिए आप मुझे तो माफ़ ही कीजिए। हैरिसन फेल ने फिर भी हिम्मत नहीं हारी और उसे समझाने की कोशिश करते हुए बोला, देखो सामी मेरे दोस्त, तुम मेरी बात को समझने की कोशिश करो। तुम उस सेफ को तोड़ने की कोशिश तो करके देखो। हम तुम्हारी इस कोशिश के लिए तुम्हें पूरे एक हज़ार डॉलर देंगे और साथ ही सेफ को खोलने या तोड़ने के लिए तुम्हें पूरे तीन घंटे का टाइम दिया जाएगा। तुम्हारे इस कमाल को देखने के लिए वहां बहुत से लोग मौजूद होंगे, मीडिया के रिपोर्टर्स और पुलिस। हाँ हाँ, पुलिस के नाम से डरना मत, वो सब लोग वहां सिर्फ दर्शक के रूप में मौजूद रहेंगे, ये साबित करने के लिए कि तुमने उस सेफ को तोड़ने की अपनी कोशिशों में कोई कमी बाकी नहीं रखी। ये 801 नंबर वाली सेफ काफ़ी बड़ी और मजबूत है, जिसके बारे में उसे बनाने वाली कंपनी होल्डवेल का दावा है कि वो पूरी तरह से बर्गलर प्रूफ है। उन्हें इस बात का भी पक्का यकीन है कि तुम भी उसे खोल या तोड़ नहीं सकते, इसीलिए उन्होंने तुम्हारे लिए एक बड़ी चुनौती भी रखी है। वो उस सेफ में एक लंबा सा सफ़ेद लिफाफा रख देंगे जिसमें एक एक हज़ार डॉलर के पूरे पचास नोट होंगे, यानी पूरे पचास हज़ार डॉलर। अगर तुमने तीन घंटे के अंदर किसी भी तरीके से उस सेफ में से वो लिफाफा निकाल लिया तो वो पूरे के पूरे पचास हज़ार डॉलर तुम्हारे। सामी ने हैरानी भरे स्वर में कहा, आप कहीं मजाक तो नहीं कर रहे हैं? पूरे पचास हजार डॉलर? हाँ सामी, पूरे पचास हजार डॉलर। अगर तुमने उस सेफ से वो लिफाफा निकाल लिया तो वो सारी रकम तुम्हारी हो जाएगी। जरा सोचो, पचास हजार डॉलर की रकम कितनी बड़ी होती है। तुम्हारी तो पूरी जिंदगी ही बदल जाएगी सामी। जी हाँ, वो तो वाकई बदल जाएगी। तो फिर सोच क्या रहे हो? हाँ कहो ताकि आगे की तैयारियां शुरू की जाएं। आखिरकार सामी ने हाँ कर दी। जब हैरिसन फेल वहां से रवाना हुआ तो खुशी के मारे उसे ऐसा लग रहा था जैसे वो अपने पैरों पर नहीं चल रहा हो बल्कि हवा में उड़ रहा हो। उसके बाद सेफ नंबर 801 के प्रमोशन प्रोग्राम वाले दिन जो भीड़ जुटी वो उसकी उम्मीद से कहीं ज्यादा थी। सिर्फ शहर के ही नहीं बल्कि पूरे देश के प्रमुख अखबारों और टीवी चैनलों के फोटोग्राफर और रिपोर्टर होल्डवेल कॉरपोरेशन के प्लांट में ये प्रोग्राम देखने के लिए दूर दूर से वहां आए। शहर की बड़ी बड़ी हस्तियों और गणमान्य लोगों के साथ असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस भी अपने तीन सहायकों के साथ वहां मौजूद था। पुलिस वालों को देखकर सामी थोड़ा सहम सा गया और उसने वहां से चले जाने की इच्छा प्रकट की, लेकिन फेल ने उसे समझा बुझाकर आश्वस्त किया तो वो रुक गया। लेकिन इसके बावजूद भी वो सहमा सिकुड़ा सा फेल के साथ ही चिपका रहा, जैसे उसे डर हो कि उससे अलग होते ही पुलिस वाले उसे दबोच लेंगे। भीड़ को देखकर हैरिसन फेल काफी खुश था और उसने होल्डवेल कॉरपोरेशन की तरफ से हो रहे इस आयोजन की पूरी बागडोर अपने हाथ में ले ली थी। कॉरपोरेशन के विज्ञापन मैनेजर विल्टन स्टार्क ने भी इसके ऊपर कोई आपत्ति नहीं की थी, लेकिन स्टार्क आने वाले मेहमानों का स्वागत इस गर्मजोशी और मुस्कुराहट के साथ कर रहा था जैसे ये सारा आइडिया उसका अपना हो और फेल सिर्फ उसके निर्देशों के हिसाब से काम कर रहा हो। इसीलिए उसने फेल के चीफ ब्लिस को अपने साथ रखा हुआ था और दोनों मेहमानों की आवभगत में लगे हुए थे, जिनके लिए वहां खाने पीने और ड्रिंक्स का पूरा इंतजाम था। ये सारा आयोजन किसी फंक्शन जैसा था और पूरा माहौल न्यू ईयर ईव पार्टी जैसा उन्मुक्त और स्वच्छंद दिखाई दे रहा था। जब नौ बजे तो उस आयोजन का सूत्रधार हैरिसन फेल सब लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए एक कुर्सी पर चढ़ गया और तेज आवाज में बोला, साहेबान कदरदान, मेहरबानी करके जरा शांत हो जाइए और मेरी बात ध्यान से सुनिए। मैं आप सब लोगों का आभारी हूं कि आपने यहाँ आने का कष्ट किया, लेकिन साथ ही मैं आपको ये विश्वास भी दिलाता हूं कि आज की शाम जो दिलचस्प मुकाबला आप देखने जा रहे हैं उसे आप लंबे समय तक भुला नहीं पाएंगे। अब मैं आपका ध्यान इस नायाब कलाकृति की तरफ आकर्षित करना चाहता हूं जो उस तरफ खड़ी है। ये शाहकार है, ये शाहकार है होल्डवेल सेफ नंबर 801, पूरे 2770 पाउंड वजनी, और यहाँ मेरे पास मौजूद है 112 पाउंड वजनी सामी द टच। प्लीज जोरदार तालियों से इनका स्वागत कीजिए। जैसा कि आप सब जानते हैं, सेफ तोड़ने के मामले में सामी द टच बहुत ही बेजोड़ हैं।
जिसके रिकॉर्ड का मुकाबला दुनिया का कोई भी दूसरा तिजोरी तोड़ नहीं कर सकता। लेकिन होल्डवेल कॉरपोरेशन का दावा है कि उनकी इस 801 नंबर की सेफ को दुनिया का कोई भी तिजोरी तोड़ने वाला नहीं तोड़ सकता, चाहे वो सामी द टच ही क्यों ना हो। इसीलिए उन्होंने उसके लिए ये ज़बरदस्त चैलेंज रखा है। इतना कहने के साथ उसने अपनी जेब से सफ़ेद रंग का एक लंबा सा लिफाफा निकाला। ये देखिए दोस्तों, इस लिफाफे में एक हज़ार डॉलर के पचास नोट हैं। मिस्टर ग्रेडी, क्या आप सेफ का दरवाज़ा खोलने की तकलीफ़ करेंगे प्लीज़? ग्रेडी होल्डवेल का ही कर्मचारी था। उसने तुरंत आदेश का पालन किया। अब आप इस लिफाफे को सेफ नंबर 801 के अंदर रख दीजिए। ग्रेडी ने वो मोटा सा लिफाफा सेफ के अंदर रख दिया। अब सेफ का दरवाज़ा बंद करके इसके टाइम लॉक को कल सुबह नौ बजे के लिए सेट कर दीजिए। ग्रेडी ने उसे सेट कर दिया। हैरिसन फेल ने किसी पेशेवर मजमेबाज की तरह भीड़ को संबोधित करते हुए कहा, हाँ तो साहिबान, चुनौती सामने है। होल्डवेल कॉरपोरेशन की तरफ़ से अमेरिका के बेजोड़ तिजोरी तोड़ को खुली चुनौती दी जा रही है कि वो चाहे जैसे भी करके तीन घंटे के अंदर 801 नंबर की सेफ में रखी रकम को निकालकर अपने साथ ले जा सकता है। क्या तुम तैयार हो सामी? हाँ, मैं तैयार हूँ, सामी ने थोड़ा दबे स्वर में कहा। तो मिस्टर ग्रेडी, क्या आप वो औज़ार और दूसरा सारा सामान लाएँगे जिनका इंतज़ाम करने के लिए मिस्टर सामी ने कहा था? जवाब में ग्रेडी एक लोहे की ट्रॉली को लुढ़काता हुआ वहाँ ले आया। उसके ऊपर तरह तरह के औजारों के साथ एसिटिलीन गैस कंटेनर्स और विस्फोटक वगैरह रखे हुए थे। फेल ने सामी से कहा, चेक कर लीजिए मिस्टर सामी, आपकी ज़रूरत का सारा सामान यहाँ मौजूद है या नहीं? जी हाँ, मैं पहले ही इसे चेक कर चुका हूँ, सामी ने कहा। बस, बहुत बढ़िया, तो फिर खेल शुरू होता है। लेकिन उससे पहले मैं आप साहिबान को ये बता देना चाहता हूँ कि इस तीन घंटे के दिलचस्प मुकाबले के बीच में अगर आप चाहें तो होल्डवेल कॉरपोरेशन के एग्जीक्यूटिव डाइनिंग हॉल तक टहल कर आ सकते हैं, जहाँ आपके लिए एक शानदार दावत का इंतज़ाम किया गया है। तो मुकाबला हो रहा है शुरू, और अब देखते हैं हम किसमें कितना है दम। तो सामी साहब, शुरू हो जाइए। तालियों की जोरदार गड़गड़ाहट के साथ हैरिसन फेल नीचे उतर आया। सामी कुछ इस अंदाज में सेफ की तरफ़ बढ़ा जैसे कोई चैंपियन बॉक्सर अपने प्रतिद्वंद्वी की तरफ़ बढ़ता है। हॉल में एक अजीब सा रोमांचक सन्नाटा छा गया। सब दम साधे सामी को ही देख रहे थे, जो अब किसी शातिर शिकारी की तरह सेफ के चारों तरफ़ चक्कर काट रहा था। उसके चेहरे पर गहरी एकाग्रता की रेखाएँ उभर आई थीं। उसके बाद उसने अपनी एक उंगली धीरे से सेफ की फौलादी सतह पर रखी और कुछ खुरचने की कोशिश की। उसकी इस हरकत पर भीड़ में मौजूद एक रिपोर्टर धीरे से हंसा, लेकिन सामी की एकाग्रता पर उस आवाज़ का कोई असर नहीं पड़ा।
ऐसा लगा जैसे वो वहाँ मौजूद दर्शकों की भीड़ को पूरी तरह से भूल चुका था। खुरचने की कोशिश के बाद उसने सेफ पर हाथ फिराया और थोड़ा थपथपाने के बाद उसे प्यार से सहलाया। दर्शकों में अब थोड़ी बेचैनी सी फैलने लगी। उन्हें एक्शन चाहिए था। आखिरकार सामी औजारों की ट्रॉली के पास पहुँचा और उनमें से उसने एक इलेक्ट्रिक ड्रिल और एक मज़बूत सी बिट उठा ली। उसे उन चीज़ों को उठाता देखकर पुलिस कमिश्नर ने अपने सहायक के कान में फुसफुसाकर कुछ कहा, लेकिन सामी ने उसकी तरफ़ कोई ध्यान नहीं दिया और अपने काम में जुटा रहा। उसने इलेक्ट्रिक ड्रिल से सेफ में सुराख करने की कोशिश की, लेकिन नाकामयाब रहा। उस कोशिश में ड्रिल की बिट टूट गई, लेकिन सेफ पर कोई असर नहीं हुआ। एक एक करके उसने कई औजारों और तरीकों का इस्तेमाल करके देखा, लेकिन उसे कामयाबी नहीं मिली। ये सब देख रहे हैरिसन फेल ने पास खड़े बिल्टन स्टार्क की पसलियों में अपनी कोहनी से हल्का सा टोहका दिया। कोई और वक्त होता तो फेल द्वारा ऐसी आत्मीयता का प्रदर्शन करने पर स्टार्क का चेहरा गुस्से से तमतमा जाता, लेकिन उस वक्त वो बड़े ही दोस्ताना ढंग से मुस्कुराया, क्योंकि सामी की हर असफलता उसके आनंद को और ज़्यादा बढ़ा रही थी। काफ़ी देर तक सामी अपनी कोशिशों में जुटा रहा, लेकिन नाकामयाब रहा। अब वो थोड़ा परेशान सा दिखाई देने लगा था। तभी अचानक उसके चेहरे पर एक चमक सी कौंधी, जैसे कोई नया विचार उसके दिमाग में आया हो। उसने सेफ को दोनों हाथों से हिलाने की कोशिश की, लेकिन वो अपनी जगह से सरकी तक नहीं। इस पर उसने हैरिसन फेल के पास जाकर धीरे से कुछ कहा। फेल ने वहाँ खड़े तीन पुलिस वालों से उसकी मदद करने की गुजारिश की। वो तीनों सेफ को फर्श पर लिटाने में सामी की सहायता करने के लिए आगे बढ़ गए। उस दृश्य को देखकर वहाँ मौजूद लोगों के बीच हँसी की एक तेज लहर दौड़ गई, जिसमें कानून के तीन रखवाले एक तिजोरी तोड़ने वाले की सेफ को तोड़ने में सहायता कर रहे थे। तीनों पुलिस वालों की सहायता से सेफ को फर्श पर लिटा दिया गया और सामी अपनी पैनी नज़रों से उसके निचले तले का निरीक्षण करने लगा। बहुत सारी तिजोरियों में नीचे के तले अपेक्षाकृत पतली शीट के लगाए जाते हैं, लेकिन 801 नंबर की सेफ के साथ ऐसा नहीं था। उसके तले की शीट भी उसके बाकी हिस्सों जितनी ही मोटी और मज़बूत थी। नतीजा ये हुआ कि उधर से छेद करने की कोशिश में ड्रिल में उसने जो नई बिट लगाई थी, वो भी टूट गई। अब सामी ने उसे पहले की तरह सीधी खड़े करने का इशारा किया। अब तक पौने दस बज चुके थे और सेफ पर थोड़ी बहुत खरोंचे आने के अलावा उसका और कुछ नहीं बिगड़ा था। सामी ने एसिटिलीन गैस का सिलेंडर उठाया। स्टार्क ने दबी जबान में फेल से कहा, इसका बाप भी इस तिजोरी को नहीं तोड़ सकता, लेकिन फिर भी ये जितनी ज़्यादा कोशिश करेगा उतनी ही ज़्यादा हमारी पब्लिसिटी होगी। उधर सामी ने एसिटिलीन गैस की सहायता से किसी वेल्डिंग वाले की तरह सेफ की स्टील की शीट को पिघलाने की कोशिश की, लेकिन काफ़ी देर मेहनत करने के बाद भी वो इस कोशिश में भी नाकामयाब रहा।
सेफ की एक साइड पर काला सा गोल दाग तो उभर आया, लेकिन इसके अलावा उसका और कुछ नहीं बिगड़ा। इसके बाद उसने सेफ के दरवाजों की झिर्रियों में विस्फोटक भरने शुरू कर दिए। ज़ाहिर था कि वो उनकी सहायता से सेफ को उड़ा देना चाहता था। धमाके से किसी को कोई नुकसान न पहुँचे, इसलिए सब आदमियों को बाहर निकाल दिया गया। अपना काम पूरा करने के बाद सामी भी दरवाजे के पास जाकर खड़ा हो गया। एक जोरदार धमाका हुआ और सेफ अभी भी वैसे की वैसे ही खड़ी थी, किसी फौलादी दैत्य की तरह। अब तो सामी काफ़ी विचलित दिखाई देने लगा। दो घंटे से ऊपर का वक्त बीत चुका था और वो सेफ में कहीं जरा सी भी दरार पैदा करने में भी कामयाब नहीं हो पाया था। दर्शक भी अब बोर होने लगे और उनमें से अधिकतर डाइनिंग हॉल की तरफ़ रवाना हो गए कंपनी की दावत का मज़ा लेने के लिए। पौने बारह बजे के करीब लोगों ने आखिरी नतीजा जानने के लिए वहाँ वापस इकट्ठा होना शुरू किया। उस time Sami time lock mechanism से उलझा हुआ था, लेकिन अब उसके माथे पर पसीने की परतें उभर आई थीं और हाथ कांपने शुरू हो गए थे। फिर बस कुछ ही मिनट बाकी रह गए और सब लोग दम साधे देखते रहे कि शायद आखिरी पलों में कोई चमत्कार हो जाए। सामी किसी मदहोश शराबी की तरह झूम रहा था। वो ट्रॉली के पास गया और बदहवास सा औजारों को उठा उठाकर इधर उधर पटकने लगा। कभी एक औज़ार को उठाता, फिर इरादा बदलकर उसे पटक देता और दूसरा उठा लेता। आखिरकार उसने अपने आखिरी हथियार के रूप में एक बड़ा सा हथौड़ा चुना और उसे लेकर वो सेफ के पास पहुँचा। अपनी बची खुची ताकत को समेटकर उसने पूरी ताकत से सेफ के डायल पर चोट मारी। चोट इतनी जोरदार थी कि उसके टकराते ही न सिर्फ़ हथौड़ा ही उसके हाथों से छिटक कर दूर जा गिरा, बल्कि वो खुद भी किसी लट्टू की तरह घूमता हुआ फर्श पर जा गिरा और हाफता हुआ सा वहीं पड़ा रहा। उसकी आँखों में पराजय के भाव साफ़ साफ़ नज़र आ रहे थे। रात के बारह बज चुके थे और 801 नंबर की सेफ अपनी जगह पर ज्यों की त्यों किसी विजेता की तरह खड़ी हुई थी। अब तालियों की ज़बरदस्त गड़गड़ाहट वहाँ गूंजने लगी। वो उस फौलादी सेफ के लिए नहीं, बल्कि सामी के लिए थी। उस पराजित योद्धा के लिए पुलिस वालों तक ने भी सबके साथ मिलकर जोरदार तालियाँ बजाईं। हैरिसन फेल तेज़ी से आगे बढ़ा और उसने सामी को अपनी बाहों में समेटकर सीने से लगा लिया। वो उसकी हार से बेहद खुश था। सबसे ज़्यादा खुश था विल्टन स्टार्क। उसने फ़ौरन ही स्कॉच विस्की की एक बोतल मंगाकर सामी को दी, जिसने एक ही सांस में उसे चौथाई के करीब खाली कर दिया। उसके बाद हैरिसन फेल ने कुर्सी पर खड़े होकर एक विदाई स्पीच दी, जिसमें मेहमानों को आने का धन्यवाद देने के बाद सामी को उसकी बहादुराना कोशिश के लिए एक हज़ार डॉलर दिए गए। सामी ने कृतज्ञतापूर्वक एक हज़ार डॉलर स्वीकार करते हुए कहा, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। इस बात में कोई शक नहीं कि ये सेफ वाकई बेजोड़ है। भीड़ ने फिर तालियाँ बजाईं। पार्टी अभी भी चालू थी, लेकिन सामी सबसे नज़रें बचाकर चुपचाप दरवाजे से बाहर निकल गया। उसके बाद वो फिर वहाँ नज़र नहीं आया। अगली सुबह खुशी से पुलकता हुआ हैरिसन फेल ऑफ़िस पहुँचा तो उसे स्टार्क का मैसेज मिला कि वो आते ही उसे फ़ोन करे। फेल मुस्कुराया क्योंकि रात को उसके बेहतरीन आइडिया की सफलता के लिए स्टार्क ने उसे ज़बरदस्त शाबाशी दी थी। किसी इनाम की उम्मीद करते हुए उसने स्टार्क को फ़ोन किया तो दूसरी तरफ़ से किसी घायल शेर की तरह दहाड़ती हुई आवाज़ सुनाई दी। हैरिसन ने आश्चर्य और घबराहट से पूछा, अब क्या गड़बड़ हो गई विल्टन? विल्टन स्टार्क गुर्राया, तुम पूछ रहे हो कि क्या गड़बड़ हो गई? आज सुबह नौ बजे जब उस 801 नंबर की सेफ़ का टाइम लॉक खुला और हमने उसके अंदर रखा लिफाफा निकाला तो जानते हो उसमें से क्या निकला है? एक हज़ार डॉलर के साइज़ के पचास प्लेन कागज़। फेल हकलाते हुए बोला, प्लेन कागज़? लेकिन उसमें तो पूरे पचास हज़ार डॉलर होने चाहिए थे। होने चाहिए थे, लेकिन है नहीं, सिर्फ़ प्लेन कागज़ हैं कागज़। ये पूरे पचास हज़ार डॉलर का मामला है और ये सारी रकम मैं तुम्हारी खाल खींचकर वसूल करूँगा। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है मिस्टर स्टार्क? मैंने हज़ार हज़ार के पचास नोट खुद रखे थे उस लिफाफे में। लगता है किसी ने लिफाफा बदला है। लेकिन किसने? दूसरी तरफ़ से विल्टन स्टार्क उसे लगातार चुनी हुई गालियाँ और धमकियाँ दिए जा रहा था, लेकिन फेल को कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। उसका दिमाग बड़ी ही तेज़ी से उस सवाल का जवाब ढूँढने की कोशिश कर रहा था। अचानक बेसाख्ता उसके मुँह से निकला, सामी! सामी क्या? स्टार्क गुर्राया। फेल ने रुंधे हुए स्वर में कहा, ये ज़रूर सामी ने किया है सर। मैंने उसे बताया था कि एक लंबे सफ़ेद लिफाफे में हज़ार हज़ार डॉलर के पचास नोट रखे जाएँगे। उसी साले ने ज़रूर वो लिफाफा बदला है, इसीलिए वो मेरे साथ चिपका चिपका घूम रहा था। वो कह भी रहा था कि उसने ये धंधा छोड़ दिया है। मुझे क्या पता था कि वो बास्टर्ड बेजोड़ तिजोरी तोड़ अब पॉकेट मार बन गया है। लेकिन सर, आपका विज्ञापन तो बेजोड़ ही रहेगा ना, आपकी बिक्री भी रिकॉर्ड तोड़ ही होगी। हाँ, वो तो ज़रूर होगी और उसके साथ ही होगी तुम्हारी यहाँ से विदाई भी। हैरिसन फेल दोनों हाथों से अपना सिर थाम कर नीचे बैठ गया। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।